बिक्री बढ़ाना तो सभी चाहते हैं, लेकिन कैसे बढ़ेगा पता नहीं। सेलिंग डबल तो करना चाहते हैं, लेकिन प्लानिंग करना नहीं आता। दोस्तों, आज मैंने james altucher की किताब the choose your selfguide to wealth के पांच सिद्धांतों को small business ke hisab se decode kiya hai. आपका व्यापार चाहे कोई भी हो, अगर आप स्टेप बाय स्टेप नीचे बताए गए सभी विकल्पों पर प्लानिंग बनाकर काम करते हैं तो अपने बिजनेस की सेल को एक साल में दोगुना कर सकते हैं या फिर कुछ समय के बाद अपनी बिक्री को 10 गुना तक बढ़ा सकते हैं। ये एक पूरा प्रोसेस है जिसे मैं बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से आज आपको बतलाने जा रहा हूं। एक एक वाक्य या सिद्धांत आपके व्यापार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, इसलिए एक भी स्टेप को मिस न करें, अंत तक video को जरूर देखें। दोस्तों नमस्कार, मैं mohan thawait m take channel में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। और इसी तरह से बिजनेस से संबंधित यूजफुल टिप्स देखने के लिए m take channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन की ऑल बटन घंटी को जरूर दबा दीजिए ताकि मेरा आने वाला लेटेस्ट video आप सबसे पहले देख सकें। और हाँ दोस्तों, मैंने बिजनेस से संबंधित 100 से भी ज़्यादा वीडियोस इस चैनल पे अपलोड किए हैं जो आपके व्यापार को बढ़ाने में आपकी मदद कर सकता है। मैं कुछ video के लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दे रहा हूं, आप जाकर अवश्य विजिट कीजिए, आपको वो सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो आपके बिजनेस के लिए फायदेमंद हो। तो आइए जानते हैं बिक्री को दोगुना कैसे किया जा सकता है या कुछ समय बाद अपने बिजनेस को 10 गुना तक कैसे बढ़ाया जा सकता है। इस फार्मूला का नाम है 10 बिजनेस ideas. दरअसल james altucher एक अमेरिकन बिजनेसमैन है। उन्होंने काफी बड़ा बिजनेस खड़ा किया था। जिंदगी में एक ऐसा दौर आया जब उनका सब कुछ तबाह हो गया। उन्होंने हार नहीं मानी, अपने डूबने के कारणों को अध्ययन किया और फिर से अपने व्यवसाय को बुलंदी तक पहुंचा दिया। उनके द्वारा लिखी गई किताब choose your selfguide to wealth के 5 point में उन्होंने सेल्फ डेवलपमेंट और बिजनेस को ग्रो करने का राज बतलाया है। इन सभी सिद्धांतों को अपने व्यापार में कैसे यूज कर सकते हैं, आइए जानते हैं। पॉइंट नंबर 1, किसी दूसरे के ideas के पीछे मत भागो, खुद के ideas बनाओ। दोस्तों, जब आप सोचना शुरू करते हैं कि मैं अपने बिक्री डबल कैसे करूं, तो आपके दिमाग में 2-4 तरीके आने लगेंगे, लेकिन 2-4 से काम नहीं चलेगा। आपको कम से कम 10 ideas सोचना है। आपको बिक्री डबल करने के लिए, व्यापार को बढ़ाने के लिए, अपने बिजनेस एरिया के हिसाब से, अपने प्रोडक्ट के हिसाब से, अपने मार्जिन के हिसाब से, रूल और कंडीशन को ध्यान में रखकर खुद के 10 ideas तैयार करना होगा। मान लीजिए आपका किराने का शॉप है और आप अपने व्यापार पर मेडिकल स्टोर्स के सिद्धांत को लागू करना चाहेंगे तो आपका बिजनेस बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि दोनों के बीच में मार्जिन का बहुत बड़ा फर्क है। इसलिए अपने ideas अपने व्यापार को ध्यान में रखकर खुद तैयार करें।
पॉइंट नंबर दो, ideas machine ban जाइए। हर दिन दस ideas लिखें। कम से कम दस बिजनेस ideas को एक डायरी पर लिखें। सबसे पहले एक नोटबुक बना लीजिए जिसका नाम रख दीजिए बिजनेस ग्रोथ book. अब अपने आप से ये सवाल कीजिए कि मैं अपने बिजनेस को बढ़ाने या अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए क्या-क्या कर सकता हूं, कौन-कौन सा तरीका मुझे पता है। चलिए इसे एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। जब आप अपने आप से सवाल करते हैं कि बिजनेस को बड़ा करने के लिए मुझे कौन-कौन सा तरीका मालूम है, तो कुछ इस तरह से आपको अपने आप से जवाब मिलता है। पॉइंट नंबर एक, ग्राहक बढ़ाना, दूसरा बिक्री बढ़ाना, तीसरा स्टॉक बढ़ाना, चौथा वैरायटी बढ़ाना। तीन चार पॉइंट दिमाग में आता है। उसके बाद दिमाग पर जोर डालना पड़ता है, दिमाग को एक्सरसाइज करवाना पड़ता है। उसके बाद आपको बाकी छह पॉइंट भी मिल जाते हैं जो आपके व्यापार और बिक्री को बढ़ाने में मदद करता है। तब फिर से आप लिखते हैं पॉइंट नंबर पांच, कस्टमर अट्रैक्शन नीति में सुधार। पॉइंट नंबर छह, कीमत निर्धारण। पॉइंट नंबर सात, एटीट्यूड यानी अपने व्यवहार को अट्रैक्टिव बनाना। पॉइंट नंबर आठ, सेल नीति मतलब खरीदना और बेचना। पॉइंट नंबर नौ, रूल एवं कंडीशन। और पॉइंट नंबर दस, टाइम। इस तरह से दस पॉइंट आपने लिख लिया तो आपको बेसिक ideas मिल जाएगा कि मुझे किन किन सब्जेक्ट पर आगे काम करना है। इन संभावित ऑप्शन पर आपका ध्यान केंद्रित होने लगेगा। अब अगले पन्ने पर इन दस पॉइंट में से पहला पॉइंट लिख लीजिए। जैसे मान लीजिए पहला पॉइंट है ग्राहक बढ़ाना। अब ये सोचिए कि ग्राहक बढ़ाने के लिए आप क्या-क्या काम कर सकते हैं, तो इसके भी दस पॉइंट सोचिए क्या हो सकता है। तो जैसे मान लीजिए इसके लिए आपको दस पॉइंट मिलता है। पॉइंट नंबर एक, ऑफर चलाना, दूसरा डिस्काउंट देना, तीसरा सेल लगाना, चौथा होम डिलीवरी सर्विस देना, पांचवा पुराने कस्टमर को कन्विंस करना, छठा एड चलाना, सातवां ओल्ड स्टॉक सेल करना, आठवां नए कस्टमर को कंज्यूमर बनाना, पॉइंट नंबर नौ गिफ्ट देना और दसवां पॉइंट पब्लिक डिमांड में नए वस्तुओं को मैनेज करना। तो इस तरह से आपको ideas आने लगेगा। और उसके बाद जैसे ही आप पहले पॉइंट पर आते हैं, पॉइंट नंबर एक ऑफर चलाना, तो ऑफर चलाने के लिए भी दस पॉइंट तैयार कीजिए कि कौन-कौन से प्रोडक्ट में किस-किस तरह का ऑफर चला सकते हैं आप। इस तरह से आप 10-10 पॉइंट निकालना स्टार्ट कीजिए, आपको बिक्री बढ़ाने के लिए प्लानिंग करना आसान हो जाएगा। तीसरा पॉइंट है प्रतिदिन एक प्रतिशत बेहतर करना। अगर आप प्रतिदिन एक प्रतिशत एक्स्ट्रा करते हैं तो आप एक साल में अपनी क्षमता को लगभग अड़तीस प्रतिशत तक ग्रो कर जाएंगे। आपका अड़तीस प्रतिशत mental पावर बढ़ जाएगा। अब जो पॉइंट आपने अपने व्यापार के हिसाब से निकाला है उन पर अपनी सुविधा के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा काम करना शुरू कीजिए। एक बार जब आप स्टेप बाय स्टेप काम करना शुरू करेंगे तो आपके सामने ideas का ढेर लगना शुरू हो जाएगा। तो ये काम कैसे करेंगे? सबसे पहले अपनी शॉप की बिक्री को याद कीजिए, प्रतिदिन की सेल कितनी है और एक साल बाद आप कितना सेल चाहते हैं उसे एक पन्ने पर नोट कीजिए। मान लीजिए कि कोई व्यापारी अपने प्रतिदिन दस हजार की बिक्री को एक साल में बीस हजार प्रतिदिन तक ले जाना चाहता है तो सबसे पहले माह में पाँच सौ रुपए प्रतिदिन एक्स्ट्रा सेल करने की प्लानिंग करना चाहिए, मात्र पांच परसेंट। हो सकता है शुरुआत के पंद्रह दिन लगातार प्रयास करने के बाद भी सफलता ना मिले, लेकिन उसे प्रयास बंद नहीं करना चाहिए। सौ रुपए के खरीदार को दस रुपए का, पांच सौ रुपए के खरीदार को पचास रुपए का और एक हजार रुपए के खरीदार को सौ रुपए का एक दूसरे से कनेक्ट होने वाली वस्तुओं को बेचा जा सकता है। और अगर आप कमेंट में लिखें कि कैसे एक वस्तु के साथ दूसरा वस्तु बेचकर बिक्री बढ़ाया जा सकता है, तो इस टॉपिक पर भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। अगर कोई व्यापारी ये प्रयास प्रतिदिन जारी रखता है तो माह के अंत तक पाँच सौ रुपए की सेल एक्स्ट्रा बढ़ाने में सफल हो जाता है। इस तरह वो दस हजार की बिक्री को दस हजार पाँच सौ रुपए तक ले जाता है। दूसरे माह में भी पांच प्रतिशत एक्स्ट्रा सेल का टारगेट रखें। ये मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जब लोग एक्सरसाइज शुरू करते हैं तो जोश में आकर वो पांच सात दिन जबरदस्त एक्सरसाइज करते हैं और शरीर के एक एक अंग में जब दर्द शुरू होता है, हाथ पैर को उठाना मुश्किल हो जाता है, तो आठवें दिन एक्सरसाइज बंद कर देते हैं। बॉडी बनाने का जुनून उनके सर से गायब हो जाता है। इसीलिए जब कोई जिम ज्वाइन करता है तो ट्रेनर किसी नए व्यक्ति को शुरू में पांच से दस मिनट ही करने की सलाह देते हैं। हाँ, तो पहले महीने में पाँच सौ रुपए का एक्स्ट्रा सेल अचीव कर लिए तो कैसे करना है इसका कुछ अनुभव मिल जाता है कि वास्तव में बिक्री बढ़ाने के लिए क्या-क्या कदम उठाना जरूरी है। और हाँ, अगर आप लगातार छह माह तक केवल पाँच प्रतिशत एक्स्ट्रा बिक्री का भी टारगेट रखते हैं और अपने टास्क को पूरा करते जाते हैं तो आपकी सेल छह माह में कितना होगा जानते हैं आप? आइए जानते हैं। पहले माह में दस हजार का पांच प्रतिशत पाँच सौ रुपए होता है। इस तरह से दस हजार पाँच सौ की बिक्री हो जाता है। दूसरे माह में दस हजार पाँच सौ का पांच प्रतिशत पाँच सौ पच्चीस रुपए होता है, अर्थात ग्यारह हजार पच्चीस रुपए हो जाता है। वही तीसरे माह में ग्यारह हजार पच्चीस का पांच प्रतिशत पाँच सौ इक्यावन तो ग्यारह हजार पाँच सौ छिहत्तर होता है। चौथे माह में ग्यारह हजार पाँच सौ छिहत्तर का पांच प्रतिशत पाँच सौ अठहत्तर मतलब बारह हजार एक सौ पचपन। पांचवें माह में बारह हजार एक सौ पचपन का पांच प्रतिशत छह सौ सात रुपए मतलब बारह हजार सात सौ बासठ रुपए हो जाता है। और छठे माह में बारह हजार सात सौ बासठ का पांच प्रतिशत छह सौ अड़तीस मतलब दस हजार की बिक्री छह माह में तेरह हजार चार सौ रुपए तक पहुंच जाएगा। अब आगे क्या होगा तो आप अपने अंदर एक जबरदस्त हैबिट को क्रिएट कर चुके होंगे, एक जबरदस्त आत्मविश्वास आप में पैदा हो चुका होगा। फिर सातवें माह में दस प्रतिशत का टारगेट सेट करें, तब पिछले छह माह का एक्सपीरियंस आपका काम आएगा। तो सातवें माह तेरह हजार चार सौ का दस प्रतिशत तेरह सौ चालीस मतलब चौदह हजार सात सौ चालीस रुपये हो जाएगा। आठवें माह में चौदह हजार सात सौ चालीस का दस प्रतिशत चौदह सौ चौहत्तर जो कि सोलह हजार दो सौ चौदह हो जाएगा। नौवें माह में सोलह हजार दो सौ चौदह का दस प्रतिशत सोलह सौ इक्कीस मतलब सत्रह हजार आठ सौ पैंतीस हो जाएगा। और दसवें माह में सत्रह हजार आठ सौ पैंतीस का दस प्रतिशत सत्रह सौ अड़तीस उन्नीस हजार छह सौ अट्ठारह हो जाएगा। ग्यारहवें माह में उन्नीस हजार छह सौ अट्ठारह का दस प्रतिशत उन्नीस सौ इकसठ मतलब इक्कीस हजार पाँच सौ अस्सी और बारहवें माह इक्कीस हजार पाँच सौ अस्सी का दस प्रतिशत इक्कीस सौ अंठावन मतलब तेईस हजार सात सौ अड़तीस। तो इस तरह से पांच से दस प्रतिशत हर माह एक्स्ट्रा सेल का टारगेट व्यापार की सेल को एक साल में डबल ही नहीं बल्कि ढाई गुना तक बढ़ाया जा सकता है।
और अगर किसी ने कंटिन्यू पांच साल दोहरा दिया तो व्यापार को 10 गुना से ज्यादा तक ले जाया जा सकता है। लेकिन इतना याद रखना, एक दिन खाकर कोई मोटा नहीं हुआ, दो से चार दिन काम करके आज तक कोई अमीर नहीं हुआ। यह एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है। यह प्रक्रिया तब तक जारी रखें जब तक आपके लक्ष्य आपको हासिल न हो जाए। मैंने तो केवल एक बेसिक ideas दिया है, वक्त आपको तय करना है, अपने व्यापार का टारगेट आपको सेट करना है कि कितने समय में कौन सा गोल आप पूरा करेंगे, उसी के हिसाब से आपको प्लानिंग करना होगा। पॉइंट नंबर चार, बेहतर इंसान के गुण। जब आप इस तकनीक से कार्य करेंगे तो फिजिकल, mental, emotional, espiritual सभी तरह से आप strong ban जाएंगे। ये टोटल एक माइंड गेम है। आप जितना ज्यादा दिमाग को सोचने के लिए प्रेरित करते हैं, उतना ही ज्यादा आपको ग्रोथ करने के विकल्प सामने नजर आने लगता है, उतना ही ज्यादा ideas आपके दिमाग में आने लग जाएगा। जब आप थोड़ा-थोड़ा नए तरीकों को एक-एक करके अपनी आदतों में शामिल करना स्टार्ट करेंगे तो हो सकता है कि दो चार दिन में आपको कोई रिजल्ट ना मिले। आप 100% कोशिश करेंगे तो शुरुआत में शायद आपको 5 से 10% रिजल्ट मिल सकता है। अक्सर लोग यही गलती करते हैं कि किसी नए ideas पर काम तो करना शुरू करते हैं और बहुत जल्द रिजल्ट नहीं मिलने पर उनका धैर्य जवाब दे जाता है। दोस्तों, व्यापार केवल पैसा कमाने का जरिया मात्र नहीं है, इसके अलावा भी आपको बहुत कुछ प्राप्त होता है। अगर आप इस तरह प्लानिंग बनाकर काम करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आपके सोचने की क्षमता विकसित होना शुरू हो जाएगा। जिस दिन आपका डिसीजन जुनून में बदल जाएगा, आपको सफल होने से कोई रोक भी नहीं पाएगा। दूसरी बात, किसी भी नए नियम को स्वयं पर लागू करने से आदत बनने में 21 दिन का समय लगता है। एक बार आदत बन गया तो आपके लिए नए लक्ष्य को प्राप्त करना और भी ज्यादा आसान हो जाता है। तीसरी बात, आपका दिमाग वक्त बर्बाद करने वाली या ध्यान भटकाने वाले वस्तुओं से हटकर अपने व्यापार में फोकस होने लगेगा। जैसे नल की पाइप में रुका हुआ कचरा बाहर आते ही पानी का फोर्स अपने आप बढ़ जाता है। पॉइंट नंबर चार, बार बार की सोच और बार बार के प्रयास से असफलता मिले तो घबराइए मत। आपकी ये असफलता सफलता के बहुत सारे गुण आपको सिखा जाएगा, आपके व्यापारिक एक्सपीरियंस को काफी हद तक बढ़ा देगा। और पांचवा पॉइंट, कुछ नया कीजिए, इनोवेशन कीजिए। जब आप इस तरह प्लानिंग तैयार करेंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने लग जाएगा। व्यापार में रिस्क लेना या कुछ एक्स्ट्रा कर गुजरना भी तब तक संभव नहीं होता जब तक आपका आत्मविश्वास और हिम्मत आपका साथ न दे। उसके लिए अपने नॉलेज को बढ़ाना और प्लानिंग करना बहुत जरूरी होता है। चलिए james altucher के इस पांच नियम को मैं जल्दी से दोहरा देता हूं। पॉइंट नंबर एक, किसी दूसरे के ideas के पीछे मत भागो, खुद के ideas बनाओ। पॉइंट नंबर दो, ideas machine ban जाइए, हर दिन 10 ideas लिखें। पॉइंट नंबर तीन, प्रतिदिन एक प्रतिशत बेहतर करेंगे तो एक साल में 38% तक grow कर जाएंगे। पॉइंट नंबर चार, इस तकनीक से फिजिकल, mental, emotional, espiritual सभी तरह से आप strong ban जाएंगे। पॉइंट नंबर पांच, कुछ नया कीजिए, इनोवेशन कीजिए। दोस्तों, किसी सफल व्यक्ति ने बिल्कुल सही कहा है, जब तक आप वही करते रहेंगे जो आज तक करते आए हैं तो परिणाम भी आपको वही मिलता रहेगा जो आज तक मिला है। अलग परिणाम के लिए कुछ अलग जरूर करना पड़ेगा। और दोस्तों, video अगर आपको पसंद आए तो दिल से एक लाइक कीजिए, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कीजिए। और इस video में सबसे अच्छा आपको क्या लगा, आपके बिजनेस के लिए सबसे उपयोगी टिप्स कौन सा है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और हाँ, ये video उन्हें अवश्य शेयर करें जो आपके दिल से जुड़े हैं, क्योंकि हो सकता है बदले में वो भी आपको कोई ऐसा video share करें जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो या जिसकी आपको तलाश हो। जय हिंद, वंदे मातरम।